नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है GKM nursing career point के इस ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। और जी हां, आप सभी स्टूडेंट का एक बार फिर से इस आज संध्याकालीन जो वीडियो है, इस वीडियो में आप सभी स्टूडेंट का और हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी स्टूडेंट का एक बार फिर से स्वागत है। आज अपन बात करेंगे PNST के बारे में। जी हाँ, PNST 2021-22 के बारे में बात करेंगे। काउंसलिंग आ चुकी है, आप सभी को इंतजार था इस काउंसलिंग के बारे में, और जी हाँ, काउंसलिंग आ चुकी है। तो आप सभी स्टूडेंट इस वीडियो को लास्ट तक देखें और इस वीडियो के माध्यम से लास्ट तक बने रहें, क्योंकि मैं आज आपको वो इंफॉर्मेशन दूंगा जो आपके लिए सरल एवं आपके लिए, आपके सिलेक्शंस के लिए काफ़ी अच्छी साबित होने वाली है। तो जी हाँ, इस वीडियो के माध्यम से आप बने रहें, मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा कि इसमें कितनी क्या सीटें आगे पीछे हुई हैं, कैसे क्या काउंसलिंग करवाना है, कब सीट अलॉटेड होगा, और सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको डिटेल वाइज देने वाला हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो जी हाँ, आप जो भी स्टूडेंट ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट तक क्या कर दे, शेयर कर दे। तो आज जुड़ते हैं इस वीडियो की कड़ी में। यहाँ पर जैसे कि मैं बात करूँ कि अपन बात करेंगे PNST counseling 2021-22 के बारे में कि इसकी फर्स्ट काउंसलिंग है, इसका शेड्यूल जारी हो चुका है, क्या क्या चीजें बदलाव हुआ है इस PNST counseling के अंदर, इसकी काउंसलिंग कौन करवा रहा है, वो चीजों के बारे में अपन बात करने वाले हैं। सबसे पहले यदि अपन बात करें स्टूडेंट कि जो आपकी काउंसलिंग थी टोटल सीट के ऊपर, यदि मैं बात करूं टोटल कितने सीट के ऊपर होने वाली थी, आपको पता ही होगा कि सर कितने सीट के ऊपर, 810 सीट के ऊपर काउंसलिंग होने वाली थी। लेकिन स्टूडेंट ये जो सीट है इस बार 810 में से बदलाव करके कितना 765 सीट कर दी गई है। कितनी स्टूडेंट, 765 सीट कर दी गई है। और इसमें कॉलेजों के अंदर सीट्स का क्या हुआ, इंक्रीज हुई है, यानी कि जो सीट्स हैं वो आपकी क्या हो गई है, कम हो गई है। अब सीट्स कम हुई है तो यदि मैं बात करूं कि जितनी भी कैटेगरीज हैं उन सारी कैटेगरीज के अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा, चेंजेस देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले यदि मैं बात करूं कि सर चेंजेस क्या हुआ है, तो यहां पर आप सभी स्टूडेंट को बता दूं कि जो ये पुराना है, जो आपका डायरेक्टोरेट मेडिकल डीएमई की जो सीट थी, इसका टोटल सीट का जो अलॉटेड है वो सीट का पूरा नोटिफिकेशन है, आप पीछे देख रहे हैं। इसके अलावा यदि मैं बात करूं कि इसमें एक चीज और बता देता हूं कि इसमें जो बदलाव हुआ है वो टोटल यदि मैं बात करें, अपन डिटेल वाइज बात करेंगे, इसमें यदि अपन बात करें कि सर इंदौर के अंदर कितनी सीट्स है, यदि मैं बात करूं इंदौर के अंदर कितनी सीट हो गई है स्टूडेंट, 203 सीट हो गई है। गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज भोपाल है, इसके अंदर यदि मैं बात करूं कितनी सीट हो गई है, 104 सीट हो गई है। और यदि मैं बात करूं नेता सुभाष चंद्र बोस जो जबलपुर 112 सीट, ग्वालियर के अंदर 113 सीट, रीवा के अंदर 113 सीट और सागर के अंदर सेम टू सेम जितनी पहले सीट थी 120 सीट उतनी सीट रही है। यदि मैं बात करूं कि सर ये सीट के अंदर कितनी कितनी सीटें कम ज्यादा हुई है, तो वो भी इधर मैं आपको साइड में लिख देता हूं ताकि आपको समझ में आ जाएगा। यदि अपन बात करें स्टूडेंट कि इंदौर के अंदर यदि मैं बात करूं कितनी सीट कम हुई है स्टूडेंट, 7 सीट कम हुई है। भोपाल के अंदर कितनी सीट कम हुई है स्टूडेंट, 16 सीट्स कम हुई है। यदि मैं बात करूं इसके अलावा कि और कौन सी सिटी के अंदर, तो यहां पर आपका जो जबलपुर है यहां पर कितनी सीट कम हुई है, 8 सीट कम हुई है। यदि बात करेंगे अपन गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज जो ग्वालियर का है, इस ग्वालियर के अंदर टोटल सीट कितनी स्टूडेंट कम हुई है, 7 सीटें कम हुई है। इसके अलावा यदि अपन बात करें कि सर रीवा है, रीवा के अंदर कितनी सीट, तो यहाँ पर रीवा के अंदर कितनी सीट कम हुई है स्टूडेंट, रीवा के अंदर कितनी सीट कम हुई है, 7 सीटें कम हुई है। और सागर के अंदर कितनी सीटें, 0। यानी कि टोटल आप नंबर सीट की यदि मैं बात करूं कि टोटल आपकी जो कॉलेज की सीट्स थी वो कितनी थी स्टूडेंट, 810 सीट थी। लेकिन अब कितने के ऊपर काउंसलिंग होगी, 765 के ऊपर। कितने के ऊपर, 765 यानी 765 सीट के अंदर काउंसलिंग होगी। इस काउंसलिंग के अंदर कहां पर कितना इंक्रीमेंट हुआ आपको देखने को मिल रहा है। इंदौर के अंदर 7 सीट का, यदि मैं बात करूं भोपाल के अंदर तो भोपाल के अंदर 16 सीटें कम हुई हैं, Jabalpur के अंदर 8, ग्वालियर के अंदर 7 हुई है, रीवा के अंदर 7 और सागर के अंदर कितनी 0 सीट्स कम हुई है। तो अब एक चीज मैं बता दूं कि ये जो काउंसलिंग है इस काउंसलिंग में चेंजेस हो रहा है। तो चेंजेस देखे तो आप जितनी भी कैटेगरी है, यानी जनरल कैटेगरी है, शेड्यूल एसटी कैटेगरी है, एससी कैटेगरी है, ओबीसी कैटेगरी, और यदि मैं बात करूं कि ईडब्ल्यूएस वाले जो स्टूडेंट हैं, इन सभी में क्या आ चुका है, सीट में बदलाव आ चुका है। तो यहां तक की जानकारी समझ में आ गई। फर्स्ट आपका डाउट क्लियर हो गया कि सर जो टोटल 810 सीट के ऊपर काउंसलिंग होने वाली थी उसमें से अब घटाकर कितनी सीटें कर दी गई है स्टूडेंट। जी हाँ, कितनी सीटों के ऊपर काउंसलिंग होगी, 765 सीट जो है इस सीट के अंदर काउंसलिंग होने वाली है। तो यहां तक की आपको इन्फॉर्मेशन समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट वन यदि मैं बात करूं कि सर इस काउंसलिंग के अंदर कब से कैसी क्या चीजें काउंसलिंग स्टार्ट होगी और इस काउंसलिंग में कौन कौन सी डेटें जो अपने लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है और इंपॉर्टेंट डेटें रहेगी तो इस इंपॉर्टेंट डेट में अपन कैसे क्या चॉइस फिलिंग वगैरह करवा पाएंगे। जैसे कि सबसे फर्स्ट में यदि मैं बात करूं publication of vacancies and eligible candidates list, यानी कि जो स्टूडेंट काउंसलिंग के लिए एलिजिबल है और जिनका नॉर्मलाइजेशन के बाद में जो लिस्ट आने वाली है, कब स्टूडेंट आएगी सीट आपकी, 30 तारीख को आपकी सीट क्या है आपको देखने को मिल जाएगी। कहां पर आप देख सकते हैं, डीएमई की वेबसाइट के ऊपर। सेकंड यदि मैं बात करूं स्टूडेंट कि यहां पर लिखा है रजिस्ट्रेशन कम चॉइस फिलिंग एवं चॉइस लॉकिंग, यानी कि स्टूडेंट आप जो है सभी स्टूडेंट इसकी काउंसलिंग जो है उसकी चॉइस फिलिंग कब से कब तक कर सकते हैं। तो सभी स्टूडेंट को एक चीज मैं बात बता दूं कि ये जो सभी डेट है इन सभी डेट के अंदर सबसे पहले एक चीज ध्यान रखें कि जो आपको डेट दी गई है उस डेट के आप 1 से 2 दिन पहले, जी हाँ, इसमें बहुत सारे स्टूडेंट गलतियां कर देते हैं कि सर लास्ट डेट बची उस दिन करवा देंगे, ऐसा ना करें आप। 1 से 2 दिन पहले आप क्या करवा दें, इसके अंदर आप जो भी आपके डॉक्यूमेंटेशन वगैरह है, चॉइस फिलिंग वगैरह है, वो सारी चीजें आप जो है 1 से 2 दिन पहले आप करवा दें। यदि आप 1 से 2 दिन का इंतजार करते हैं कि सर डेट जो है जिस दिन फिक्स है उसी दिन करवा दें, वो सबसे बड़ी आपकी गलती होगी और शायद आपका इससे सिलेक्शन रुक सकता है, क्योंकि आपकी काउंसलिंग यदि आप चॉइस फिलिंग करेंगे तभी आपका उसमें क्या होगा, गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज के अंदर एडमिशन होगा। तो यहां तक चीज का समझने के बाद में यदि अपन बात करें कि सर ये जो चीज हो गई ये तो समझ में आ गई, यदि मैं बात करूं कि रजिस्ट्रेशन कम चॉइस फिलिंग कब से स्टार्ट हो रहा है स्टूडेंट, 3 जनवरी से स्टार्ट होगा। कब से होगा स्टूडेंट, 3 जनवरी से स्टार्ट होगा और कब तक आप कर सकते हैं, 14 जनवरी तक कर सकते हैं। क्या स्टूडेंट, 3 जनवरी से लेकर 14 जनवरी तक आप क्या कर सकते हैं, चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं स्टूडेंट, चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। इसके कितने कॉलेजेस की यदि मैं बात करूं, टोटल आप कॉलेज की यदि मैं बात करूं कि टोटल आप कॉलेज कितने हो गए, 6 कॉलेज जो हैं आपके, इन 6 कॉलेज के अंदर आप क्या करवा सकते हैं, चॉइस फिलिंग करवा सकते हैं।
चॉइस फिलिंग आपको कैसे करवानी है वो भी बताऊंगा, क्योंकि जब आपकी कौन सी लिस्ट जारी होगी स्टूडेंट, वैकेंसीज ऑफ एलिजिबल जो कैंडिडेट्स हैं उनकी लिस्ट जारी होगी, उसके बाद में कि कौन से स्टूडेंट को कहां पर काउंसलिंग करवाना चाहिए कैटेगरी वाइज में, जो नेक्स्ट वीडियो आएगा कल उसमें। यदि अपन बात करें कि सर चॉइस फिलिंग का तो आपने बता दिया 3 तारीख से लेकर कब तक करवाना है, 14 जनवरी तक। यदि मैं नेक्स्ट बात करूं कि सर चॉइस फिल और locking edit option at portal, यदि मैं बात करूं कि स्टूडेंट आपने यदि ये जो चॉइस फिलिंग करवा दी है, इस चॉइस फिलिंग को करवाने के बाद में नेक्स्ट वन यदि बारी किसकी आती है स्टूडेंट, यदि मैं बात करूं कि इसके अंदर आप चॉइस फिलिंग करवाते हो और बाय the way आपसे कोई सी भी मिस्टेक हो जाती है या गलती हो जाती है और आप कॉलेज आगे पीछे करना चाहते हैं कि सर ये कॉलेज नहीं, हम इस कॉलेज को फर्स्ट में लेना चाहते हैं, या जो आप चॉइस फिलिंग करेंगे उसके अंदर कुछ भी आप एडिटिंग करवाना चाहते हैं तो आप करवा सकते हैं। कब से कब तक करवा सकते हैं, जैसे ही आपकी ये जो डेट है इसमें लेकर यदि मैं बात करूं कि 5 जनवरी से लेकर कब तक स्टूडेंट, 15 जनवरी तक या रात के 12 बजे तक आप क्या करवा सकते हैं, 5 जनवरी से 15 जनवरी तक आप क्या करवा सकते हैं, जो चॉइस फिलिंग है उसमें एडिटिंग करवा सकते हैं। यदि मैं बात करूं मेरिट ऑफ रजिस्ट्रेशन आपको चॉइस फिलिंग कैंडिडेट, यानी कि जो आपका रजिस्ट्रेशन है, जो चॉइस फिलिंग का जो वो है, आप वो कब से मेरिट, यानी कि जो मेरिट स्टूडेंट जो जिनके स्टूडेंट की लिस्ट आई है, ये कम चॉइस फिल्ड कैंडिडेट कब तक आपका, मैंने आपको एक डेट बता दी है 13 से 14 तारीख तक तो आपका क्या होगा स्टूडेंट, रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। और इसमें यदि मैं बात करूं मेरिट ऑफ रजिस्ट्रेशन, जो भी स्टूडेंट मेरिट वगैरह आई है, जिनकी लिस्ट आई है, कब तक करवा सकते हैं, 16 तारीख से लेकर 16 तारीख को आप क्या करवा सकते हैं, इसमें रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं जिन स्टूडेंट का मेरिट में नाम आया है, यहां पर जो आएगा ये काउंसलिंग के बाद में। यदि मैं बात करूं कि अलॉटमेंट रिजल्ट फर्स्ट राउंड, जी हां, आप सभी का जिन स्टूडेंट का आप चॉइस फिलिंग करवा रहे हैं उन स्टूडेंट की क्या है, आपको एक चीज पता होगी कि ये जो आप चॉइस फिलिंग करवाएंगे उसके बाद में आपको क्या होगा, अलॉटमेंट मिलेगा। अलॉटमेंट क्या होता है कि आपको कौन सा गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज मिला है, जी हाँ, आपको कौन सा गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज मिला है, इस गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज के अंदर आपको ये जो लिस्ट है वो कब प्राप्त होने वाली है, 19 जनवरी को। कब होगी स्टूडेंट, 19 जनवरी को आपको ये चीज भी मिलने वाली है। यदि अपन लास्ट की बात करें कि यहां पर लिखा हुआ है रिपोर्ट बाय अलॉटेड कैंडिडेट्स, इसमें जो स्टूडेंट है, जिन स्टूडेंट का भी सिलेक्शन होता है उन स्टूडेंट की यदि मैं बात करूं कि नर्सिंग कॉलेज के अंदर आपका एडमिशन प्रोसेस कब से होगी, आपकी लिस्ट कब जारी हुई स्टूडेंट, 19 जनवरी को। ध्यान रखें आपकी जो कब होगी, 19 जनवरी को होगी। और यदि मैं बात करूं कि 19 जनवरी के अलावा इसमें यदि मैं बात करूं कि सर 19 जनवरी के अंदर जो आपका है क्या हो जाएगा, अलॉटमेंट जो है फर्स्ट राउंड आ जाएगी, लिस्ट आ जाएगी, आपकी लिस्ट क्या हो जाएगी, जारी हो जाएगी। लिस्ट जारी होने के बाद में आपको क्या एडमिशन की प्रोसेस करनी है। एडमिशन की प्रोसेस है जो फर्स्ट काउंसलिंग जिन स्टूडेंट की हुई है, इन स्टूडेंट की जो फर्स्ट काउंसलिंग होने के बाद में एडमिशन प्रोसेस है वो कब से कब तक स्टार्ट रहेगी, 20 तारीख से। कब से लेकर, 20 से लेकर यदि मैं बात करूं तो कब तक स्टूडेंट, 25 जनवरी तक ये प्रोसेस रहेगी। अब 20 से 25 तारीख तक जनवरी के अंदर ये प्रोसेस रहेगी। इस प्रोसेस के अंदर आपको एक चीज और भी ध्यान में रखना है, एक चीज आपको ध्यान में ये रखनी है कि जो आपकी 20 तारीख है, इस 20 तारीख से लेकर आप 25 तारीख तक सभी स्टूडेंट यहाँ पर एक चीज़ और नोट डाउन करें, अभी दिमाग के अंदर भी चीज़ें सेव कर ले जो बता रहा हूँ कि आपको जो चॉइस फिलिंग है ये सारी प्रोसेस आपको मैंने बताई थी कि टाइम से पहले सारी चीज़ें आपको कर लेना है। यदि जैसे कि आपका यदि इसमें जो मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है, फिर आप किसके लिए जाएंगे, एडमिशन के लिए। तो आप ये ना करें कि सर अपन 25 तारीख को पहुंच जाएंगे एडमिशन प्रोसेस करवा लेंगे। आपको कब पहुंचना है स्टूडेंट, 20 तारीख को आपको पहुंचना है, ताकि कोई सा भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह, यदि कोई सा भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह अधूरा है, यदि आपका डॉक्यूमेंट कोई भी कंप्लीट नहीं है, इनकम्प्लीट है, तो उन इनकम्प्लीट डॉक्यूमेंट को आप कब तक कंप्लीट करवा सकते हैं, आपके पास टाइम रहेगा 20 से लेकर 20 तारीख को यदि आप चले जाते हैं तो आपके पास में 21, 22, 23, 24 और 25, यानी टोटल आप डेज कितने हो गए स्टूडेंट, 5 दिन आपको मिलेंगे। इस 5 दिन के अंदर कोई भी डॉक्यूमेंट में कोई भी चीज़ प्रॉब्लम क्रिएट हो गई, उस प्रॉब्लम का आप क्या करवा सकेंगे, सॉल्यूशन करवा सकेंगे और गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज के अंदर आपका एडमिशन कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ तक की चीज़ें मैंने बताई, यहाँ तक की चीज़ें तो आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आई है। अब आगे भी चलते हैं कि सर आगे और कुछ बता दीजिए डिटेल कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के अंदर क्या-क्या चीज़ें चेंजेस होने वाली हैं, क्या चीज़ें हुई हैं, वो भी मैं आपको चेंजेस सारा बदलाव बता देता हूं, ताकि आपके माइंड के अंदर किसी भी प्रकार का कॉन्सेप्ट न बचे। और कॉन्सेप्ट यदि आपका है तो वो पूरा कॉन्सेप्ट यदि मैं है, जो डाउट है वो मैं पूरा करके क्लियर करके आपको जाऊँगा, ताकि आप आज से बेफिक्र होकर जीकेएम के इस यूट्यूब चैनल के साथ में जुड़ेंगे और जब तक आपका एडमिशन प्रोसेस नहीं होगी तब तक आप बे टेंशन फ्री रहे, आप एकदम टेंशन फ्री रहकर कूल माइंड के साथ में अपनी जो आगे की प्रोसेस उसको बढ़ाएं। नेक्स्ट वन यदि अपन बात करें स्टूडेंट कि यहाँ पर मैंने एक चीज़ बताई थी आपको, इसके पहले मैंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का आपको वीडियो बनाया होगा और आप कभी का, सभी स्टूडेंट ने उसको देखा होगा और आपको वहां पर चीज़ें और भी क्या है समझ में आई होगी। यदि आपको चीज़ें समझ में आई है तो उसके अलावा और क्या चीज़ें बदलाव हुई है वो थोड़ी सी बात कर लेते हैं, मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। यहाँ पर एमपी ऑनलाइन जब रजिस्ट्रेशन मैंने आपको बताया था कि जो रजिस्ट्रेशन आप करवाएंगे, जो चॉइस फिलिंग करवाएंगे, वो चीज़ आपके पास में क्या स्टूडेंट होना जरूरी है। यदि मैं बात करूं कि इसके अलावा यदि मैं बात करूं pnst 2021 उत्तीर्ण अंक सूची एवं एडमिट कार्ड की छाया प्रति, यानी कि जो आपका एडमिट कार्ड है उसकी छाया प्रति होना क्या है आपके पास जरूरी है किसकी, और pnst की जो उत्तीर्ण अंक सूची है यानी कि जो मैं आपका जो, जो रिजल्ट व रैंक वगैरह जो आई है टोटल ऑफ नंबर की, ये चीज़ें आपके पास में होना क्या जरूरी है। यदि मैं बात करूँ कि 10वीं उत्तीर्ण की मूल अंक सूची pnst की करने का 3 2 पृष्ठ 4, 12वीं की उत्तीर्ण मूल अंक सूची यानी कि 12वीं की जो उत्तीर्ण मूल अंक सूची है आप रूल बुक के अंदर देखेंगे कौन सा करने का 3.2 देखेंगे तो वहां पर आपको और चीजें अच्छे से समझ में आएगा। मूल निवासी प्रमाण पत्र आपका, जाति प्रमाण पत्र यदि लागू हो तो, आय प्रमाण पत्र आपका चाहिए, passport size photo, passport size photo student कौन से रखना आपको पता होगा कि पासपोर्ट साइज फोटो आपके कौन सा होना चाहिए, जो आपने एग्जाम टाइम पर जब एग्जाम के पहले आपने एग्जाम फॉर्म डाला होगा वही आपके 5 फोटो होना क्या है जरूरी है। यदि बात करें अपन कि सर यहाँ तक की चीजें तो आ गई, मेडिकल प्रमाण पत्र, एक चीज और ध्यान रखें कि ये मेडिकल प्रमाण पत्र आपको कहाँ से बनेगा, तो यहाँ पर सीधा स्पष्ट लिखा है जिला का जो मेडिकल कॉलेज है, जो मेडिकल हॉस्पिटल है, कहाँ का स्टूडेंट, डिस्ट्रिक्ट का जो मेडिकल हॉस्पिटल है, इस डिस्ट्रिक्ट के मेडिकल हॉस्पिटल से आपको क्या करवाना है, आपका मेडिकल प्रमाण पत्र आपको बनवाना है। चीजें समझ में आ रही होगी अब अच्छे से। और चीजों को मैं बता देता हूं कि ये चीज ध्यान दें, ये मेडिकल वाला सबसे बड़ा पॉइंट रहता है सर कहां से बनवाए, क्या चीज था आपको मैंने बता दिया है। जिला जो है आपका, जो जिले से आप बिलोंग करते हैं, जो भी डिस्ट्रिक्ट से आप आते हैं, उस जिले मेडिकल बोर्ड द्वारा जारी होना जरूरी है गवर्नमेंट का। यदि बात करें कि विकलांग प्रमाण पत्र, यानी कि जो स्टूडेंट हैंडीकेप हैं, जो हैंडीकेप की सीट है उसको ले रहे हैं, तो उसके लिए आपके पास प्रमाण पत्र होना जरूरी है यदि लागू है तो। सैनिक जो है स्टूडेंट, उसके लिए स्वतंत्रता सेना, फ्रीडम फाइटर वगैरह, इसके लिए प्रमाण पत्र लागू हो तो वो भी आपके पास होना जरूरी है। स्थानांतरण प्रमाण पत्र, यानी कि स्टूडेंट जो आपकी टीसी है वो टीसी भी आपके पास जरूरी होना है। माइग्रेशन प्रमाण पत्र, टीसी के साथ में जो माइग्रेशन आपको दिया जाता है, माइग्रेशन जो आता है वो माइग्रेशन भी आपके पास में क्या होना चाहिए, जरूर होना चाहिए। यदि बात करें पाँच वर्ष का अनु अनिवार्य शासकीय सेवा अनुबंध PNST 2021 करने का 6.1 से लेकर, यानी कि पेज नंबर जो 6 है, इस पेज नंबर आप किसके ऊपर स्टूडेंट, पेज नंबर सात के ऊपर, सॉरी कितने पेज नंबर सात के ऊपर जाएंगे। ये अनुबंध क्या होता है, मैंने आपको बताई थी कि गवर्नमेंट आपसे बॉन्ड करवाती है कितने साल का। यदि मैं बात करूँ कि टोटल आपके साल, यदि मैं बात करूँ कितने वर्ष का स्टूडेंट, फाइव ईयर का, कितने स्टूडेंट, फाइव ईयर का टोटल आपसे क्या करवाती है, बॉन्ड बनवाती है। इस बॉन्ड के माध्यम से आप कितने साल का, पाँच साल का आपसे बॉन्ड बनवाती है, ताकि इसके पहले आप किसी भी गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज को न छोड़ें। और यदि आप छोड़ते हैं या जो भी आगे प्रोसेस, उसके लिए आपका अनुबंध यानी कितने के समथिंग रहेगा, ये आपको ये जो अनुबंध है जो बनता है एपिड डेपिड जो आपको वहाँ पर बनवाते हैं, जो एग्रीमेंट होता है, वो एग्रीमेंट होना जरूरी है। ये एग्रीमेंट भी आपका कहाँ से बनेगा, जिस गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज के अंदर आपके एडमिशन प्रोसेस होगी वहीं से आपका बन जाएगा, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। बात करें कि सर यहाँ तक तो चीजें हो गई, चिन्हित प्रमाण पत्र प्रवेश, इसका जो प्रिंट आउट है आपको एक प्रिंट आउट निकाल लेना, कौन कौन से आपके डॉक्यूमेंट कंप्लीट हो गए हैं उन डॉक्यूमेंट के अंदर यदि मैं बात करूं कि उन डॉक्यूमेंट कंप्लीट होने के बाद में आपको क्या कर लेना है स्टूडेंट, इन सभी के ऊपर टिक करते चले जाना है, कौन सा डॉक्यूमेंट है कौन सा डॉक्यूमेंट नहीं है आपके पास में, ये सारी चीजें आपको कर लेनी है। यहाँ तक चीजें समझ में आ गई। यदि मैं बात करूँ कि यहाँ पर दी गई जो चीजें हैं इनको सारी चीजों को आपको अच्छे से प्रवेश करना है। यहाँ पर छात्रा के हस्ताक्षर वगैरह प्रवेश समिति जो रहेगी आपको जो एडमिशन देगी वो सारी प्रोसेस आपको करवा देगी। तो यहाँ तक की चीजें मैंने जो बताई आपको काफी चीजें अच्छे से समझ में आई होगी। यदि आपको चीजें अच्छे से समझ में आई हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट तक आप पहुंचाएं, ताकि हमारा भी जो मनोबल है वो बढ़ सके और हम आपको काफ़ी अच्छी चीज़ें प्रोवाइड कर सके, यानी काफ़ी अच्छी जानकारी भी हम आपको दे सके। तो ये जानकारी थी PNST की जो फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग उसके बारे में। कल मैं आपको बताऊंगा कि जिन स्टूडेंट की मेरिट लिस्ट आ रही उस मेरिट लिस्ट के अंदर स्टूडेंट को कैसे क्या चॉइस फिलिंग करवानी है, कौन सी सीट कहां पर जाएगी, कैसे क्या सिलेक्शन होगा और आगे की प्रोसेस भी मैं आपको कल बता दूंगा। तो जी हाँ, आप सभी स्टूडेंट जुड़े रहें GKM Nursing Career Point के साथ में, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। और जो स्टूडेंट PNST 2022 की तैयारी कर रहे हैं तैयारी करें। और कोई भी यदि आपको समस्या समाधान है तो आप हमारे GKM के टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। वहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ों का संग्रहण मिलेगा, जहाँ पर टेस्ट सीरीज वगैरह होगा, पीडीएफ नोट्स वगैरह होगा, वो चीज़ भी आपको मिल जाएगी, ताकि आपकी pnst की तैयारी और क्या हो सके, आसान हो सके। तो जो भी स्टूडेंट की यहाँ पर आई है, जो सारी इन्फॉर्मेशन आई है, मैंने आपको ऑफिशियली जानकारी दी है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। आज के वीडियो में इतना ही, मिलूंगा आपसे नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप बने रहिए GKM Nursing Career Point के बाद में। Okay, thank you.